सो हे गाइस तो ये हमारे सामने 2023 की ऑल न्यू Kawasaki ZX-10R और यहाँ पर ये जो कलर आप देख रहे हैं, ये न्यू कलर है ZX-10R का और यहाँ पर फ़िलहाल अभी सिर्फ़ ये सिंगल कलर इंडियन मार्केट में ZX-10R का भी सेल हो रहा है और बाकी के जो कलर थे, उसको यहाँ पर कावासाकी ने बंद कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसी बाइक का एक Detail Review देने वाले हैं और आज हम बात करने वाले हैं कि इस बाइक में हमें क्या क्या फीचर मिलते हैं, क्या इस बाइक का प्राइस है और बाकी तो भाई आपको पता है कि भाई ZX-10R कितनी पावरफुल और कितनी लविंग बाइक है इंडियन मार्केट के अंदर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये आप देख रहे हैं साल 2023 की Kawasaki ZX-10R और इस बाइक का जो अभी एक्स प्राइस चल रहा है वो है सोलह लाख पंद्रह हज़ार रुपए और ये वाली जो बाइक है वो फ़िलहाल अभी लैम ग्रीन कलर में अवेलेबल है। और दोस्तों, अगर आप इस बाइक को लोन पर परचेज करना चाहते हो ना तो उस टॉपिक के ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है और उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो मेक श्योर कि आपने वो वाली वीडियो चेकआउट की हो। तो चलिए बात करते हैं इस बाइक की लुक्स के बारे में। तो यहाँ पर गाइस आपको इस बाइक के जो फ्रंट लुक है वो कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी शानदार है। यहाँ पर आपको सबसे टॉप पे देखने को मिल जाता है ट्रांसपेरेंट वाइजर। उसके नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं इस बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग और यहाँ पर उसके नीचे एक छोटी सी एलईडी लैंप प्रोवाइड करा रखी है जिससे बाइक का लुक काफ़ी बढ़िया हो जाता है और यहाँ पर आपको साइड में रेड कलर के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, जिससे इस बाइक का जो लुक है वो काफ़ी अग्रेसिव हो जाता है। बात करते हैं इस बाइक के हेडलाइट के बारे में तो यहाँ पर आपको ड्यूल एलईडी हेडलाइट इस बाइक में देखने को मिल जाती है और जो इस बाइक का फ्रंट लुक है वो काफ़ी अग्रेसिव है और यही चीज़ इस बाइक की जो परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर देती है। यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको कावासाकी का लोगो देखने को मिल जाता है मड गार्ड पे। बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में तो कुछ इस तरह की हमें इस बाइक की साइड प्रोफ़ाइल देखने को मिल जाती है और यहाँ पर जो इस बाइक के फ्रंट रियर व्यू मिरर है, उन पे आपको इस बाइक के इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर दी गई है निंजा की ब्रांडिंग और कुछ इस तरह के यहाँ पर आपको ZX-10R के न्यू ग्राफिक्स इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं और जो बाइक की साइड प्रोफ़ाइल है ना, वो कुछ इस प्रकार के जो ये काफ़ी मेरे को बढ़िया लगी। बात करते हैं इस बाइक के फ्यूल टैंक के बारे में तो कुछ इस तरह का डिज़ाइन हमें इस बाइक के फ्यूल टैंक पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक पे देखने को मिल जाते हैं कावासाकी की ब्रांडिंग, यहाँ पर आपको सेंटर पे ग्रिप पैड प्रोवाइड करा रखे हैं। और बात करते हैं इस बाइक की सीट के बारे में तो यहाँ पर आपको सिर्फ़ सिंगल सीट इस बाइक में देखने को मिल जाती है और बाकी कुछ इस तरह का स्टॉक एग्जॉस्ट आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर दी गई है कुछ रिफ्लेक्टर। बात करते हैं बाइक की रियर लुक के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ इस तरह की रियर लुक इस बाइक की देखने को मिल जाती है। यहाँ पर सबसे पहले दिए गए एलईडी इंडिकेटर और कुछ इस तरह के आपको एलईडी टेल लाइट इस बाइक में देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको उस बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग देखने को मिल जाती है। और दोस्तों आपको इस बाइक का ओवरऑल लुक कैसा लग रहा है तो भाई ये आपको मैं प्लीज़ comment करके बताना है। और आप में से किस किस की वाली बाइक ड्रीम बाइक है तो ये भी आप हमें प्लीज़ comment सेक्शन में बताना मत भूलना। तो अब बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो इस बाइक में दिया गया है 998 सीसी inline four cylinder four stroke 16 valve liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो 203 पीएस की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है। और यहाँ पर आपको इस बाइक से एक न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क इस बाइक से देखने को मिल जाता है। इसके अलावा इस बाइक में दिया गया सतारह लीटर का फ्यूल टैंक और 207 किलो का इस बाइक का जो कर्व वेट है वो हमें देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको इस बाइक का जो इंजन है वो लिक्विड कूल्ड तो देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर रेडिएटर के नीचे आपको अलग से एक air cooled oil cooler provide कर रखा है, जो कि आपके इंजन को काफ़ी कूल रखता है और इसके वजह से जो कावासाकी ZX-10R है वो काफ़ी अच्छी टॉप स्पीड भी अचीव कर लेती है। और बात करते हैं इस बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो ये वाली जो बाइक है वो आसानी से यार 280 से भी ज़्यादा की जो टॉप स्पीड है उसको टच कर लेती है और यहाँ पर जो माइलेज है वो आपको इस बाइक से सिर्फ़ 15 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की ही मिल पाती है। बात की जाए इस बाइक के फ्रेम के बारे में तो इस बाइक का जो फ्रेम है वो एल्यूमिनियम से बनाया गया है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है इन्वर्टेड टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन और यहाँ पर गाइस आपको एक अलग से एक्सटर्नल कंप्रेशन चैम्बर इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन सेटअप में प्रोवाइड करा रखा है और इसकी वजह से जो आपकी राइड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। बात करते हैं बाइक के रियर सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक की रियर में देखने को मिल जाते हैं हॉरिजॉन्टल बैकलिंग सस्पेंशन और इनकी भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। बात करें इस बाइक के ब्रेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक के अंदर high performance Brembo brakes provide करा रखी है और यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाती है 330 mm की फ्रंट में ड्यूल डिस्क ब्रेक और आपको इस बाइक के रियर में देखने को मिल जाती है 220 mm की रियर में डिस्क ब्रेक। इसके अलावा as a safety point of view इस बाइक में हमें ड्यूल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है और यहाँ पर ड्यूल चैनल एबीएस के अलावा और भी यहाँ पर काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर इस बाइक में दिए गए हैं, जिनके बारे में हम इस वीडियो में आगे जाके बात करने वाले हैं। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के टायर्स के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है 120 mm सेक्शन का टायर और आपको उस बाइक के रियर में देखने को मिल जाता है 190 mm सेक्शन का टायर और यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील इस बाइक में देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के डायमेंशन के बारे में तो जो भी इस बाइक के डायमेंशन है वो दोस्तों आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे होंगे। और यहाँ पर बात करें कीज की तो कुछ इस तरह की कीज आपको कावासाकी ZX-10R के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए की को इंसर्ट करते और चेक करते हैं इस बाइक का कंसोल। तो यहाँ पर आपको 4.3 इंच का फुली टीएफटी कंसोल आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप इस कंसोल को राइडोलॉजी ऐप के ज़रिए अपने फ़ोन से भी कनेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको इस ऐप के अंदर काफ़ी सारी जानकारी अपनी बाइक की दिख जाएँगी, लाइक आपने इस बाइक को कितनी स्पीड पे चलाया है, कितनी टॉप स्पीड टच की और बाइक को राइड करते समय आपका क्या लीन एंगल था, वो सारी जानकारी आपको इस कंसोल के अंदर शो हो जाएगी। बाकी गाइस आपको इस कंसोल के अंदर फ्यूल गेज है वो देखने को नहीं मिलता और बाकी सारी आपको जानकारी इस कंसोल के अंदर देखने को मिल जाती है। बाकी आपको इस कंसोल का इंटरफेस कैसा लग रहा है तो भाई ये आपको मैं प्लीज़ कमेंट करके बताना। इसके अलावा दोस्तों तो यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर भी इस कंसोल के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं, like speed, lap timing, gear position indicator, real time mileage और ऐसी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको इस कंसोल के अंदर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों इस बाइक के अंदर चार राइडिंग मोड्स कंपनी ने दे रखे हैं, जो पहला वो है स्पोर्ट्स, सेकंड है रोड, थर्ड है रेन और फोर्थ है राइडर। और यहाँ पर इन चार ही मोड में जो बाइक की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी लाजवाब है। इसके लिए यहाँ पर as a safety point of view इस बाइक में काफ़ी बढ़िया फीचर कंपनी ने दिया हुआ है और वो है इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग डैम्पर का।
और दोस्तों, जब भी आप इस बाइक को हाई स्पीड पे चलाते हो ना तो आपके हैंडल बार पे काफ़ी सारी वाइब्रेशन आती है और ये जो इलेक्ट्रॉनिक डैम्पर है ना, उन सभी वाइब्रेशन को बिल्कुल ही खत्म कर देता है और हाई स्पीड पे आपकी बाइक का काफ़ी बढ़िया बैलेंस ये बना के रखता है। वहीं अगर बात करें इस बाइक के हैंडल बार के ऊपर स्विच की तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको देखने को मिलता है इस बाइक की हेडलाइट को on off lower high beam करने का स्विच, उसके नीचे आपको देखने को मिल जाता है टोगल स्विच। यहाँ पर गाइस आप इसका यूज़ करके अपने कंसोल में सेटिंग कर सकते हो और यहाँ पर एक और बटन दिया है राइट हैंड साइड के हैंडल बार पे, उसका यूज़ करके इस बाइक की सेटिंग वाला ऑप्शन ओपन हो जाता है, वो मैं आपको आगे जाके बताऊँगा। और यहाँ पर ये दिया गया इस बाइक में इलेक्ट्रॉनिक क्रूज कंट्रोल को कंट्रोल करने का स्विच। अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर रीसेट का बटन दिया है। अगर दोस्तों हम अपने कंसोल में कोई भी सेटिंग करते हैं तो रीसेट को दबा के हम बैक आ सकते हैं। और यहाँ पर दिया गया इंडिकेटर का स्विच और यहाँ पर सबसे नीचे आपको हैजर्ड लाइट का स्विच दिया गया है। बात करें इस बाइक की राइट हैंड साइड के हैंडल बार के बारे में तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाता है इग्निशन ऑन ऑफ़ का स्विच और यहाँ पर उसके नीचे आपको मेन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसको प्रेस करके आप अपने कंसोल में सेटिंग कर सकते हैं। तो वह यही था ऑल न्यू Kawasaki ZX-10R का एक Detail Review. I hope कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।